Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with type cum trait theory. तो ये थ्योरी है हमारी पर्सनालिटी की थ्योरी, जैसा कि हम अपनी लर्निंग एंड टीचिंग की यूनिट फोर्थ पढ़ रहे हैं और यूनिट फोर्थ के अंदर हम आज स्टार्ट करेंगे टाइप कम ट्रेट थ्योरी। यानी कि इस थ्योरी के अंदर हमारी जो थ्योरी है वो क्यों, कौन है थ्योरिस्ट, थ्योरी ऑफ Eysenck. तो Eysenck जो है, Eysenck या Eysenck जो भी आप बोलें, Eysenck जो हैं वो थ्योरिस्ट हैं और इनकी थ्योरी आज हम पढ़ने वाले हैं। तो जो Eysenck हैं, इनकी जो थ्योरी है उसका विशेषण सिद्धांत क्या है, बेसिकली Eysenck का विशेषण सिद्धांत। तो ये बेसिकली क्या है, Eysenck ने मनोवैज्ञानिक यानी कि साइकोलॉजिस्ट, Eysenck ने मनोवैज्ञानिक गुणों के आधार पर, मतलब जो साइकोलॉजिस्ट एक तरीके से आपके, आपकी माइंड साइकोलॉजी होती है उसके गुणों के आधार पे इन्होंने क्या किया, व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए। यानी कि सभी ने अपने अपने हिसाब से पर्सनैलिटी के टाइप्स बताए हैं और उनके क्या क्या गुण होते हैं, किस किस टाइप के गुणों में उन्होंने विभाजित किया उस चीज़ को। तो उसके हिसाब से ही Eysenck जो है इन्होंने अपने तीन प्रकार बताए थे, किसके, पर्सनैलिटी के। तो तीन प्रकारों में क्या है, उन्होंने अपने अध्ययन में लगभग दस हज़ार व्यक्ति, व्यक्तियों पर अध्ययन किया, मतलब उन्होंने टेन थाउजेंड लोगों पर, व्यक्तियों पर अध्ययन किया, जिनमें सामान्य व्यव त्रंबिका रोगी दोनों थे। तो इसके अंदर बेसिकली आगे हम देखेंगे तो फर्स्ट इनका टाइप था अंतर्मुखता और बहिर्मुखता। मतलब जैसा कि हमने अंतर्मुखी और बहिर्मुखी दोनों टाइप्स पढ़े हैं एक थ्योरी में, तो उसी प्रकार इसके अंदर भी है अंतर्मुखता और बहिर्मुखता। तो इसके अंदर क्या है, Eysenck ने जुंग के द्वारा दिए गए वर्गीकरण, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हमने जुंग की थ्योरी में पढ़ा था अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, तो ये उनकी थ्योरी से ही कनेक्ट करती है। तो Eysenck ने जुंग के द्वारा दिए गए वर्गीकरण अंतर्मुखी और बहिर्मुखी सिद्धांत को स्वीकार किया, मतलब उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया, परंतु दोनों को अलग-अलग प्रकार नहीं माना। मतलब अंतर्मुखी और बहिर्मुखी जो है इनको अलग-अलग प्रकार नहीं माना, बल्कि दोनों को एक ही मापनी बनाकर मानकर अध्ययन किया, मतलब एक ही तरीके का इन्होंने इस टाइप को माना। उन्होंने इन दोषों, इन दोनों को क्या किया, उन्होंने इन दोनों को एक ही प्रकार माना जो द्विध्रुवीय हैं, मतलब दो ध्रुवीय हैं। एक छोर पर अंतर्मुखी को रखा और दूसरे किनारे पर किसको, बहिर्मुखी को रखा। जैसे कि अगर हम देखें कोई व्यक्ति सामाजिक है, मतलब अगर कोई व्यक्ति सोशल है, सोशल लेवल पे अगर सोच रहा है, सामाजिक है, समाज में रह रहा है, तो व्यक्तियों से मिलना जुलना पसंद करता है। तो ये बेसिकली क्या है, ये एक ही, इन्होंने इनके दोनों टाइप्स को सेम टाइप बताया, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, ये सेम टाइप बताया।
आगे है इसके अंदर, तो उसको बहिर्मुखी पक्ष में रखा क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। तो यानी कि जो अंतर्मुखी और बहिर्मुखी दोनों पक्ष इनके सेम है। तो अगर कोई भी सामाजिक व्यक्ति है और उसको लोगों से मिलना जुलना पसंद है तो उसको हम बहिर्मुखी पक्ष में रख सकते हैं। इसी प्रकार कोई व्यक्ति एकांत प्रिय है, लज्जाशील है या फिर संकोची है तो हम उसको अंतर्मुखी पक्ष में क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। तो ये बेसिकली क्या है कि जो ज़्यादा संकोची होता है तो ये अंतर्मुखी होता है, मतलब वो इंटरनल रूप से एक तरीके से ज़्यादा बोल नहीं सकता किसी से या फिर उसको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत पड़ती है। और जो बहिर्मुखी होते हैं वो सामाजिक होते हैं एक तरीके से। नेक्स्ट है इनके अंदर जो इनकी थ्योरी का सेकंड है स्नायु विकृति। तो इसके अंदर क्या है, स्थिरता बोलते हैं इसको। इस तरह के व्यक्ति कैसे होते हैं, इस तरीके के जो व्यक्तित्व होते हैं, पर्सनैलिटी होती है, उनमें संवेगिक नियंत्रण कम होता है, मतलब संवेगिक नियंत्रण जो है वो इनके अंदर कम होता है। इच्छा शक्ति कमज़ोर होती है, इनके विचारों एवं क्रियाओं में क्या होता है, मंदता पाई जाती है। ऐसे व्यक्तियों में अन्य व्यक्तियों के सुझाव को चुपचाप मानने की प्रवृत्ति होती है तथा इनमें सामाजिकता यानी कि जो समाज में रह रहे हैं सामाजिकता का अभाव पाया जाता है। ये व्यक्ति अपनी इच्छाओं का दमन करने वाले होते हैं। दूसरे किनारे पर स्थिरता होती है, मतलब इसमें क्या होती है, दूसरे किनारे पर क्या होती है, स्थिरता होती है, जिसकी ओर बैठने पर वो क्या करते हैं, जिसकी ओर बढ़ने पर वो क्या करते हैं, जो स्थिरता है जिसकी ओर बढ़ने पर इन लक्षणों की मात्रा कम हो जाती है और दूसरे प्रकार के लक्षणों की मात्रा क्या होती है, बढ़ती चली जाती है। जैसे कि दृढ़ दृढ़ इच्छा जो हमारी होती है, शक्ति होती है, दृढ़ इच्छा शक्ति, सामाजिक व्यवहार, शासन करने की प्रवृत्ति। तो ये बेसिकली हमारा सेकंड पार्ट था। थर्ड हम देखेंगे इसके अंदर मनोविकृति। तो मनोविकृति क्या होती है, सुपर ईगो की क्रियाएं। जैसा कि हमने फ्रॉइड की थ्योरी में इड ईगो सुपर ईगो पढ़ा था, तो इसके अंदर क्या है, सुपर ईगो की क्रियाएं। तो आइजेंक ने अपने उन्नीस सौ सैंतालीस के अध्ययन में उपरोक्त दोनों प्रकार बताए थे, परंतु उन्नीस सौ बावन ईस्वी यानी कि 1952 ईस्वी में इन्होंने क्या किया, उन्होंने एक अध्ययन और किया, मतलब जो उन्नीस सौ उन्नीस सौ बावन में उन्होंने एक अध्ययन और किया जिसमें उन्होंने क्या किया, जिसमें उसने इस प्रकार को जोड़ा। व्यक्तित्व का यह प्रकार, जो ये प्रकार है मानसिक रोग यानी कि मेंटल इलनेस की एक श्रेणी है जिसे मनोविकृति यानी कि जो साइकोसिस कहा जाता है। तो ये मनोविकृति इसको कहा आ, कहा जाता है। इसके बाद है इसके अंदर इस प्रकार के व्यक्तित्व में क्या होता है, इस प्रकार की जो पर्सनैलिटी होती है उसमें क्या होता है, क्षीण यानी कि पुअर एकाग्रता, क्षीण स्मृति यानी कि पुअर होती है, एकाग्रता नहीं होती, स्मृति ज़्यादा इसमें यूज़फुल नहीं होती, संवेदनशीलता होती है, क्रूरता होती है, दूसरों के प्रति ना के बराबर ख्याल रखना, किसी प्रकार के खतरे के प्रति क्या होता है, असर्कता यानी कि सतर्क नहीं रहते। उसके बाद सर, सृजनात्मकता मतलब क्रिएटिविटी की कमी पाई जाती है। इसके दूसरे छोर पर क्या होता है, अगर हम देखें कि दूसरी तरफ तो इसके अंदर सुपर ईगो की क्रियाएं पाई जाती हैं, मतलब अगर सुपर ईगो होता है तो ये चीज़ें उस व्यक्ति के अंदर नहीं पाई जाती, जैसे आदर्शवादिता या नैतिकता आदि। इस प्रकार हम देखते हैं कि तीनों प्रकार द्विध्रुवीय हैं, मतलब ये जो प्रकार है ये जो उनकी थ्योरी थी जुंग की थ्योरी, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी टाइप के जो व्यक्तित्व पाए जाते हैं उसके हिसाब से क्या था, ये तीनों प्रकार ही द्विध्रुवीय हैं और व्यक्ति का जो व्यक्तित्व है, जो उसकी पर्सनैलिटी है, इस मापनी पर कहीं भी ठहर सकता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको ये थ्योरी Eysenck की थ्योरी पूरी क्लियर हुई होगी। जो थ्योरी हमारी किस पार्ट से है, टाइप cum trait theory, यानी कि पर्सनैलिटी की टाइप cum trait theory के अंदर Eysenck की ये थ्योरी आती है। So friends, thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें, and please press the bell icon for other notifications. Thank you so much.